स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में अग्रदत्त मांग यानी कॉल्स इन एडवांस के बारे में बात करेंगे। अग्रदत्त मांग से आशय कंपनी द्वारा बंटित किए गए अंशों पर प्राप्त उस राशि से है जो अगली मांगों से संबंधित है, जिन्हें मांगा जाना बाकी है, परंतु बिना मांगे ही कंपनी को वो प्राप्त हो गई हैं। कुछ अंशधारी कंपनी को बिना मांगे ही अपनी आगे की जो राशियाँ कंपनी द्वारा मांगी जानी है, जो मांग राशि हैं, उन्हें कंपनी को पहले ही चुका देते हैं। तो ऐसी जो राशि है कंपनी को अग्रिम रूप में प्राप्त होती है अंशों पर, वह अग्रदत्त मांग यानी कॉल्स इन एडवांस कहलाती है। जैसे मान लीजिए कंपनी ने बंटन की राशि मांगी और कुछ अंशधारियों ने बंटन के साथ ही प्रथम मांग राशियों का भी भुगतान कर दिया, जबकि कंपनी ने प्रथम मांग राशि अभी तक मांगी नहीं है। तो ऐसी राशि जो बिना मांगी कंपनी को प्राप्त हो गई है अंशों के संबंध में, वह अग्रदत्त मांग या कॉल्स इन एडवांस कहलाती है। कंपनी अपने अंतर नियमों में अग्रदत्त यानी कॉल्स इन एडवांस पर ब्याज चुकाए जाने का प्रावधान कर सकती है, जिसमें वह ब्याज की दर भी निर्धारित कर सकती है, किंतु ऐसी ब्याज दर 12% वार्षिक दर से अधिक नहीं होनी चाहिए। यह ब्याज देय तिथि के अंतिम दिन से अगली देय तिथि के आरंभ होने के दिन तक का होता है। यानी जैसे मान लीजिए बंटन के साथ कंपनी ने ऐसी कोई राशि प्राप्त की है जो फर्स्ट कॉल से यानी प्रथम मांग से संबंधित है, तो वह प्रथम मांग की राशि है वो कंपनी के लिए अग्रदत्त मांग होगी, तो कंपनी उस पर ब्याज चुकाएगी। और वह ब्याज किस अवधि का होगा कि देय तिथि के अंतिम दिन, अर्थात जो बंटन की राशि कंपनी ने मांगी है उसकी ड्यू डेट का अंतिम दिन कौन सा है, उस दिन से प्रारंभ होकर प्रथम मांग जब मांगी जाएगी तो प्रथम मांग के ड्यू होने की प्रारंभिक तिथि तक का यह ब्याज कंपनी चुका सकती है। अब हम बात करते हैं अग्रदत्त मांग के लेखांकन के संबंध में। कंपनी की पुस्तकों में अग्रदत्त मांग राशि को किस प्रकार दिखाया जाता है, इसके बारे में बात करेंगे। कंपनी की पुस्तकों में अग्रदत्त यानी कॉल्स इन एडवांस की राशि को अग्रदत्त मांग खाते अर्थात कॉल्स इन एडवांस अकाउंट में जमा किया जाता है।
जब भविष्य में अंशधारियों से संबंधित मांग राशि मांगी जाती है, तब अग्रिम प्राप्त राशि का आवश्यक समायोजन देय हुई मांग के संबंध में कर दिया जाता है। इसके लिए अग्रदत्त मांग खाते को डेबिट तथा संबंधित देय हुई मांग के खाते को क्रेडिट कर दिया जाता है। जब अग्रिम मांग यानी अग्रदत्त मांग प्राप्त करती है कंपनी तो उसके संबंध में वो एंट्री करती है bank account DR to calls in advance, यानी जो भी अग्रिम राशि कंपनी को प्राप्त हुई है उसे वो कॉल्स इन एडवांस अकाउंट में जमा कर देती है। जब वह मांग देय होती है, यानी जो राशि कंपनी को अग्रिम जिस मांग के संबंध में प्राप्त हुई है, जब वह भविष्य में देय होती है तो उस समय कंपनी उस राशि से जो प्रविष्टि करती है, समायोजन प्रविष्टि करती है, वो इस प्रकार है। Calls in advance account DR to particular call, यानी जैसे फ़र्स्ट कॉल है तो टू शेयर फ़र्स्ट कॉल हो जाएगा, सेकंड कॉल है तो टू, टू शेयर सेकंड कॉल हो जाएगा। इस प्रकार से अग्रदत्त मांग राशि का समायोजन कंपनी संबंधित मांग पर कर लेती है। अग्रदत्त मांग कंपनी के लिए एक दायित्व होता है जिसे चिट्ठे में चालू दायित्व के रूप में दिखाया जाता है।